वाहे गुरुची का खालसा वाहे गुरुची की फते क्या आपने कभी किसी सरदार को भीक मांगते देखा है मैं बताता हूँ कि कभी नहीं देखा होगा दोस्तो पिशले करीब 60 सालों से यहाँ बजुरक सरदार जी यहाँ पर बैठ कर काम करते है रोजाना सारा दिन थूप में बैठते हैं और एक एक रुपए कमाते हैं लेकिन कभी भी किसी से भीक नहीं मांगते हैं ना तो इनका घर है और ना ही इनके बच्चे हैं आज हम आपको इस वीडियो में एक ऐसे ही बजर्ग सिख सर्दार जी को दिखाने वाले हैं जिन्नोंने अपने जीवन के 50 सालों में कभी भी भीक नहीं मांगी हैं एक बार इनके उपर इतनी बड़ी मुसीबत आई कि उस समय इनके पास एक भी रुपए नहीं था और उस दिन इन्हें पैसे की इतनी सक्त जरूरत थी कि यहें गुरु साहिब जी से फर्याद करते हैं और गुरु साहिब जी के बताय हुए सिधानतों पर चलते हैं और इन्होंने भीक कभी नहीं मांगी और ना ही उस दिन इन्होंने किसी से एक पैसा शीना जिस दिन इनके पास पैसा तो उस दिन गुरु साहिब जी ने इनके उपर किर्पा की और इनको सड़क के किनारे जाते समय एक हजार रुपए मिल गए। उस दिन से इनका विश्वाश और पका हुआ और इन्होंने वजन तोलने वाली एक मशीन खरीदी और उसको बाजार में लेकर बैठ गए। अब आ इने हाथों से काम करें और कभी भी किसी दूसरे का हक ना खाएं। यह बजुर्ग सिख गुर्द्वरा दुखनिवारन साहिब के बाहर अपने दुकान लगाते हैं और जब भी आप वहाँ पर कहीं जाएं तो इनकी पहचान करके इनकी दुकान पर जाकर अपना वजन तोल कर इनको पैसे जरूर दे देना वरना यह किसी से कभी भी कोई भी पैसा मदद के रोप में नहीं लेते हैं रात को यह वही दुकानों के सामने बाहर सो जाते हैं एक दुकान के अंदर अपना सामान रख देते हैं और दूसरी दुकान वाले को अपना कैश थमा देते हैं और पर अपनी दुकान पर काम करते हैं इस वीडियो के समंदी अपनी कोई भी राय सुझाब हो तो नीचे कमेंट सेक्षन में जरूर देना कर लए इतनी रहें देवे अच्छा जी अच्छा जी तुसी रहें देगे थे शायर जाए इस वीडियो को आगे शेयर जरूर करना मिलेंगे एक नए वीडियो में वाहे गुरूजी का खाल सा वाहे गुरूजी की फते है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आल पे कर लें और वीडियो को लाइक करने के बाद कमेंट करने के बाद वाटसब में शेयर जरूर करना